Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Hello दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का mishra ji technical YouTube channel में। दोस्तों आज है 10 अक्टूबर 2018 और 10 अक्टूबर 2018 के Current Affairs से जितने भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही में पास में बेल आइकन बनकर आएगा, उसको भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे मैं जैसे ही कोई वीडियो अपलोड करूँ तो तुरंत आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच जाए। इस वीडियो की PDF file भी दोस्तों आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। PDF file download करने के लिए आपको टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना होगा। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दिया हुआ है, आप वहां से सभी PDF file एक साथ पा जाया करेंगे। चलिए देखते हैं दोस्तों आज के क्वेश्चंस को। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में किसने इंटरपोल के प्रेसिडेंट पद से इस्तीफा दे दिया? तो अभी हाल ही में दोस्तों मेंग होंगवेई ने, किसने? मेंग होंगवेई ने इंटरपोल के प्रेसिडेंट पद से इस्तीफा दे दिया है। चाइना द्वारा इन पर कुछ आरोप लगाए गए थे रिश्वत के, इस वजह से इन्होंने इस्तीफा दे दिया है। ठीक है, अब ये इंटरपोल आया है तो इंटरपोल के बारे में हम लोग जान लेते हैं। तो इंटरपोल दोस्तों हम लोग शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं इंटरपोल। इसका पूरा नाम होता है इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन। क्या होता है? International criminal police organisation, और इसको शॉर्ट फॉर्म में हम लोग कहते हैं इंटरपोल। ठीक है, इंटरनेशनल से बना है इंटर और पोल जो है वो पुलिस से लिया गया है। और इंटरपोल का मुख्यालय है दोस्तों लियोन फ्रांस में। कहाँ पर? लियोन फ्रांस में है इंटरपोल का मुख्यालय। ठीक है, लियोन फ्रांस में। और इसकी स्थापना हुई थी 1923 में। कब हुई थी? 1923 में हुई थी और इसका मुख्यालय लियोन फ्रांस में है। अब फ्रांस आया है तो फ्रांस के बारे में आप लोग जान लीजिए। तो फ्रांस की कैपिटल होती है दोस्तों पेरिस, जहां पर एफिल टावर है। और फ्रांस के करंट टाइम पे राष्ट्रपति यानी कि प्रेसिडेंट है इमैनुअल मैक्रॉन। और फ्रांस की संसद का नाम होता है दोस्तों नेशनल असेंबली। और नेशनल असेंबली के बारे में मैंने आपको कई बार बताया है कि और कहाँ कहाँ की संसद है। पाकिस्तान, वियतनाम, दक्षिण कोरिया, इराक, फ्रांस और जॉर्डन, इतनी जगहों की संसद का नाम है नेशनल असेंबली। ठीक है, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य ने आतंकवाद निरोधक बल कवच का गठन किया है? तो अभी हाल ही में दोस्तों हरियाणा राज्य ने, किसने? हरियाणा राज्य ने आतंकवाद निरोधक बल कवच का गठन किया है। आतंकवाद निरोधक बल को इंग्लिश में क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं दोस्तों ATF, यानी कि एंटी टेररिस्ट फोर्स। ठीक है, आतंकवाद निरोधक बल, एंटी टेररिस्ट फोर्स। और इसका गठन किया है दोस्तों हरियाणा राज्य सरकार ने। किसने किया है? हरियाणा राज्य सरकार ने। और इसका नाम दिया है कवच। ठीक है, कवच नाम से एंटी टेररिस्ट फोर्स का गठन किया गया है हरियाणा राज्य सरकार द्वारा। अब हरियाणा आया है तो हम लोग हरियाणा के बारे में जान लेते हैं। तो मैप में देखिए, ये है हरियाणा। हरियाणा के करंट टाइम पे चीफ मिनिस्टर हैं मनोहर लाल खट्टर। और मनोहर लाल खट्टर दोस्तों बीजेपी के हैं। कहाँ के?
बीजेपी पार्टी के हैं, यानी भारतीय जनता पार्टी के हैं मनोहर लाल खट्टर। और हरियाणा के करंट टाइम पे गवर्नर हैं सत्यदेव नारायण आर्य। कौन है? सत्यदेव नारायण आर्य हैं। और हरियाणा में दोस्तों 10 लोकसभा की सीटें हैं और 5 राज्यसभा की सीटें हैं। 5 × 2 आप याद रख सकते हैं कि 10 लोकसभा सीटें और उसकी आधी हैं राज्यसभा की सीटें। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों, हाल ही में अरुणाचल प्रदेश ने किस योजना को लॉन्च किया? तो अभी हाल ही में दोस्तों अरुणाचल प्रदेश ने सशक्त किसान योजना, मुख्यमंत्री कृषि समूह योजना, इन दोनों योजनाओं को लॉन्च किया है अरुणाचल प्रदेश की सरकार ने। ठीक है, यानी सी ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा। किसानों को सशक्त बनाने के लिए और कृषि पर फोकस करने के लिए अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री ने, मुख्यमंत्री कौन है? पेमा खांडू। पेमा खांडू ने इस योजना को लॉन्च किया है। ठीक है, अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री ने इस योजना को लॉन्च किया है, सशक्त किसान योजना और मुख्यमंत्री कृषि समूह योजना। अब अरुणाचल प्रदेश आया है तो आपको एक पॉइंट यहाँ जब भी आए याद रहना चाहिए। कौन सा है कि सबसे पूर्वी बिंदु अरुणाचल प्रदेश में है। कौन सा बिंदु है? वलांगू। कौन सा? वलांगू जो बिंदु है दोस्तों भारत का सबसे पूर्वी बिंदु है। ओके, मैप में आपको दिख रहा होगा कि भारत का सबसे पूर्वी राज्य है अरुणाचल प्रदेश और यहाँ के मुख्यमंत्री ने इन दोनों योजनाओं को लॉन्च किया है। ठीक है, अब दोस्तों जो अरुणाचल प्रदेश के सीएम हैं यानी कि पेमा खांडू, ये किस पार्टी के हैं? तो ये हैं बीजेपी पार्टी के, बीजेपी यानी भारतीय जनता पार्टी के। और यहाँ के राज्यपाल हैं डॉक्टर बीडी मिश्रा। कौन है? बीडी मिश्रा हैं अरुणाचल प्रदेश के गवर्नर। और यहाँ पर लोकसभा में सीटें हैं दोस्तों 2 और राज्यसभा में सीटें हैं 1, यानी कि इसमें भी हाफ है लोकसभा की सीटों से राज्यसभा की सीटें। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में किस फुटबॉलर ने 14 मिनट में 4 गोल करके 82 साल पुराना रिकॉर्ड तोड़ दिया? तो अभी हाल ही में दोस्तों केलियन एम्बापे ने 14 मिनट में 4 गोल करके 82 साल पुराना रिकॉर्ड तोड़ दिया है। अब ये 82 साल पुराना रिकॉर्ड कौन सा था दोस्तों? आप इसे मत समझिएगा कि 14 मिनट में 4 गोल करने वाला ही रिकॉर्ड है, ये नहीं है। रिकॉर्ड था दोस्तों कि अभी तक फ्रांस के लीग मैचों में 8 बारों तक लगातार कोई टीम जीती थी। ठीक है, लेकिन केलियन एम्बापे ने, इनकी टीम ने, यानी कि इनकी टीम का नाम है PSG, जो कि है पेरिस सेंट जर्मेन, इनकी टीम ने लगातार 9 बार जीत दर्ज करके ये 82 साल पुराना रिकॉर्ड तोड़ दिया है। ठीक है, केलियन एम्बापे के बारे में दोस्तों आपको बता दें कि ये बेस्ट युवा प्लेयर चुने गए थे फीफा वर्ल्ड कप 2018 में, और फीफा वर्ल्ड कप 2018 हुआ था दोस्तों मॉस्को शहर में, रूस के। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने निर्माण कुसुम योजना लॉन्च किया है? तो अभी हाल ही में दोस्तों उड़ीसा राज्य सरकार ने निर्माण कुसुम योजना लॉन्च किया है। किस राज्य सरकार ने लॉन्च किया है? उड़ीसा राज्य सरकार ने। अब ये निर्माण कुसुम योजना है क्या दोस्तों?
तो निर्माण कुसुम योजना के तहत दोस्तों जो निर्माण कार्य में लगे हुए मजदूर होते हैं उनके बच्चों को टेक्निकल एजुकेशन देने के लिए, कौन सा एजुकेशन? टेक्निकल एजुकेशन देने के लिए ये वित्तीय सहायता प्रदान करेगा निर्माण कुसुम योजना। ठीक है, इसके तहत वित्तीय सहायता प्रदान किया जाएगा। और इसमें दोस्तों जो आईटीआई करेंगे, जो बच्चे, जो मजदूरों के बच्चे आईटीआई करने वाले होंगे, उनको मिलेगा 23,600 रुपये। कितना मिलेगा? 23,600 रुपये मिलेगा। और जो डिप्लोमा करेंगे उनको मिलेगा 26,300। कितना? 26,300 रुपये की वित्तीय सहायता दी जाएगी डिप्लोमा वालों को, और आईटीआई वाले छात्रों को मिले जाएगा 23,600 को। अब उड़ीसा आया है तो उड़ीसा के बारे में हम लोग जल्दी से जान लेते हैं। तो मैप में देखिए, ये है उड़ीसा। उड़ीसा की कैपिटल होती है भुवनेश्वर, और उड़ीसा के करंट टाइम पे चीफ मिनिस्टर हैं नवीन चंद्र पटनायक। ये हैं बीजेडी के, किसके हैं? बीजेडी पार्टी के हैं। आपको इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, ये बीजेपी नहीं है, बीजेडी है। इसका फुल फॉर्म होता है बीजू जनता दल। क्या होता है? बीजू जनता दल। ये इनकी पार्टी के हैं नवीन चंद्र पटनायक, और उड़ीसा के गवर्नर हैं प्रोफेसर गणेशी लाल। ठीक है, और उड़ीसा में दोस्तों 21 लोकसभा की सीटें हैं और 10 राज्यसभा की सीटें हैं। ठीक है, यानी कि इसमें भी लगभग दो गुने हैं, दो गुने से ज़्यादा हैं। 21 लोकसभा सीटें और 10 राज्यसभा सीटें। अच्छा, मैं दोस्तों आपको बार बार ये दो गुना दो गुना क्यों बोल रहा हूँ? क्योंकि दोस्तों मैं आपको जैसे ही पूरा स्टेट के राज्यसभा और लोकसभा की सीटों की संख्या गिना दूंगा, उसके बाद मैं सोच रहा हूँ इसकी कोई एक ट्रिक बनाई जाए जिससे आपको लोकसभा और राज्यसभा की सभी सीटें क्लियर हो जाएं। तो आप लोग बस अभी देखते चलिए, हो सकता है आगे चलकर कोई ट्रिक मैं आपके सामने लेकर आऊँ। तो आप लोग अभी केवल थोड़ी थोड़ी जानकारी रखते चलिए। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, हाल ही में ओलंपिक मेडल जीतने वाली पहली भारत की जुडोका कौन बनी? तो अभी हाल ही में दोस्तों यूथ ओलंपिक चल रहा है। यूथ ओलंपिक मतलब युवा ओलंपिक चल रहा है अर्जेंटीना में, और वहाँ पर भारत की पहली जुडोका बन गई हैं तबाबी देवी। कौन है? तबाबी देवी बन गई हैं, भारत की पहली जुडोका बन गई हैं। इससे पहले किसी भी ओलंपिक खेल में अभी तक जूडो में कोई भी मेडल नहीं आया था, लेकिन तबाबी देवी ने सिल्वर मेडल जीतकर ये इतिहास रच दिया है। ठीक है, किसी भी ओलंपिक गेम में अभी तक जूडो में कोई मेडल नहीं आया था, चाहे वो सीनियर का ओलंपिक गेम हो या फिर जो ये यूथ ओलंपिक चल रहा है यानी जूनियर का ही ओलंपिक क्यों ना हो। ठीक है, तबाबी देवी का पूरा नाम आप लोग जान लीजिए। इनका पूरा नाम है तबाबी देवी थांगजाम। क्या नाम है? तबाबी देवी थांगजाम। ठीक है, ये मणिपुर की हैं और इन्होंने सिल्वर मेडल जीता है अभी हाल ही में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय डाक दिवस कब मनाया गया? तो अभी हाल ही में दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय डाक दिवस मनाया गया 9 अक्टूबर को। प्रत्येक वर्ष 9 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय डाक दिवस मनाया जाता है। ठीक है, अब डाक दिवस आया है तो दोस्तों हम लोग भारतीय डाक से संबंधित कुछ चीज़ें जान लेते हैं। तो सबसे पहला डाक टिकट जारी हुआ था 1852 में।
कब जारी हुआ था? 1852 में जारी हुआ था। और ये कहाँ जारी हुआ था ये बहुत पूछा जाता है, तो ये जारी हुआ था कराची में। ठीक है, कराची में जारी हुआ था भारत का पहला डाक टिकट। और कराची इस समय में ये पाकिस्तान में है, लेकिन तब भारत में था। ठीक है, तो अगर पूछा जाए कि पहला डाक टिकट कहाँ जारी हुआ था तो कराची में। ठीक है, और भारतीय डाक विभाग की स्थापना हुई थी दोस्तों 1854 में। कब हुई थी? 1854 में हुई थी भारतीय डाक विभाग की स्थापना। अच्छा, अब यहाँ से एक पॉइंट मुझे याद आ गया दोस्तों कि जब भी हम कोई चीज़ पोस्ट करते हैं तो पिन कोड मांगा जाता है। तो जो पिन कोड होता है 6 अंकों का, सभी लोग जानते होंगे। इसकी स्थापना कब हुई थी, यानी कि इसका प्रारंभ कब से शुरू हुआ? तो ये दोस्तों 15 अगस्त 1972 से शुरू हुआ। कब से? 15 अगस्त 1972 से शुरू हुआ है भारत में पिन कोड। ठीक है, तब से पिन कोड डाला जाता है। इंपॉर्टेंट है, कभी कभी पूछ लिया जाता है। नेक्स्ट है 43वां शतरंज ओलंपियाड कहाँ संपन्न हुआ, यानी 43rd chess olympiad कहाँ संपन्न हुआ? तो ये संपन्न हुआ जॉर्जिया में। कहाँ पर? जॉर्जिया में संपन्न हुआ, जॉर्जिया के बाटूमी में। ओके, अब जॉर्जिया के बारे में थोड़ा सा हम लोग जान लेते हैं। तो जॉर्जिया की राजधानी यानी कि कैपिटल होती है दोस्तों तिबिलिसी। क्या होती है? तिबिलिसी होती है। स्पेलिंग में लिख दे रहा हूँ TBLILISI। ठीक है, तिबिलिसी होती है जॉर्जिया की कैपिटल। और यहाँ की भी संसद का नाम दोस्तों पार्लियामेंट होता है। ओके, चलिए अब जॉर्जिया है कहाँ ये जान लेते हैं। तो जॉर्जिया है दोस्तों ये यूरोप और एशिया के बॉर्डर पर है। कहाँ पर? यूरोप और एशिया के बॉर्डर पर है। अच्छा, अभी फ्रांस आया तो मैं फ्रांस के बारे में बताना भूल गया। तो फ्रांस जान लीजिए दोस्तों यूरोप में है। कहाँ पर है? फ्रांस यूरोप कॉन्टिनेंट में है, यानी यूरोप महाद्वीप में है फ्रांस। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हाल ही में चीन और किस देश के विदेश मंत्रियों ने बीजिंग में मुलाकात की? तो अभी हाल ही में चीन और अमेरिका के विदेश मंत्रियों ने बीजिंग में मुलाकात की है। तो आपको पता होगा दोस्तों अमेरिका ने अभी हाल ही में चाइना पर कई चीज़ों पर, कई प्रोडक्ट्स पर बैन लगाया हुआ है। तो उसी के सिलसिले में चीन और अमेरिका के विदेश मंत्रियों ने बीजिंग में मुलाकात की है। ठीक है, अब अमेरिका आया है तो अमेरिका के बारे में जान लेते हैं। अमेरिका की कैपिटल होती है दोस्तों वाशिंगटन DC। यहाँ की संसद का नाम होता है कांग्रेस और यहाँ के प्रेसिडेंट हैं डोनाल्ड ट्रंप। ठीक है, अमेरिका है नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट में। और चाइना के बारे में अगर बात करें तो चाइना की कैपिटल होती है बीजिंग। चाइना के करंट टाइम पे प्रेसिडेंट हैं शी जिनपिंग। चाइना की संसद का नाम होता है पीपुल्स कांग्रेस। ठीक है, अमेरिका की संसद का नाम कांग्रेस, चाइना की संसद का नाम पीपुल्स कांग्रेस। और चाइना है एशिया कॉन्टिनेंट में। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट दोस्तों हाल ही में भारत और तजाकिस्तान के बीच कितने समझौते पर हस्ताक्षर हुए हैं? तो अभी हाल ही में दोस्तों भारत और तजाकिस्तान के बीच कुल 9 समझौतों पर हस्ताक्षर हुए हैं। ठीक है, अब तजाकिस्तान आया है तो तजाकिस्तान के बारे में हम लोग जान लेते हैं। तो तजाकिस्तान की राजधानी होती है दोस्तों दुशांबे। क्या होती है? दुशांबे होती है तजाकिस्तान की राजधानी। और यहाँ के राष्ट्रपति जो हैं इमामोली रहमान। कौन है? इमामोली रहमान जो हैं भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी के साथ इन्होंने मुलाकात की है और कुल 9 समझौतों पर हस्ताक्षर किए हैं। ठीक है, और तजाकिस्तान भी दोस्तों है एशिया में। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, लास्ट डे का क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। लास्ट डे मैंने दो क्वेश्चन पूछे थे, जैसे कि मैं रोज़ पूछता हूँ। तो कल के क्वेश्चन थे दोस्तों, भारतीय थल सेना दिवस कब मनाया जाता है? तो भारतीय थल सेना दिवस दोस्तों मनाया जाता है 15 जनवरी को। और इसके साथ ही मैंने आपको वायु सेना दिवस और जल सेना दिवस भी बताया था। तो जल सेना दिवस मनाया जाता है दोस्तों 4 दिसंबर को प्रत्येक वर्ष, और 8 अक्टूबर को मनाया जाता है वायु सेना दिवस। ओके, तो मैक्सिमम लोगों ने करेक्ट आंसर दिए हैं और कुछ लोगों ने एक्सप्लेन करके भी लिखा है। तो जिन लोगों ने एक्सप्लेन करके लिखा है उनके नाम मैं अभी लूँगा। पहले देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट है दोस्तों, भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण कब किया गया था? तो इसका क्वेश्चन का सही आंसर है दोस्तों 1 जनवरी 1949 को। ठीक है, आपको जनवरी और अप्रैल में कंफ्यूज नहीं होना है। स्थापना हुई थी 1 अप्रैल 1935 को और राष्ट्रीयकरण किया गया था 1 जनवरी 1949 को। भारतीय रिजर्व बैंक भारत में बैंकों का बैंक कहलाता है और इसका मुख्यालय है मुंबई में। ठीक है, अब जिन लोगों ने एक्सप्लेन करके लिखा था उनके नाम मैं लेना चाहूँगा। तो ऋषिकेश चौरसिया हैं, पुष्पेंद्र प्रताप जी हैं, सैयद अतीक अली हैं, संजीव वर्मा हैं, सोम गुर्जार हैं, मनीष कुमार हैं, मिलिंद शंकरपाल हैं, मोहित लखरा हैं, बैजनाथ चौरसिया हैं, कायरा सैनी हैं, रोहित मिश्रा हैं। ठीक है, इन लोगों ने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करके लिखा हुआ है। आप लोग भी एक्सप्लेन करके लिखा करिए। जब भी मैं आपके सामने जो भी क्वेश्चन पूछूँ तो आपको उसके बारे में जो जो चीज़ें भी पता हों आप लिंक करके ज़रूर लिखा कीजिए। आइए देखते हैं दोस्तों आज के क्वेश्चन को, यानी क्वेश्चन ऑफ the day. तो आज भी दोस्तों मैंने दो क्वेश्चन पूछे हुए हैं। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, किस क्षेत्र में 2018 का नोबेल पुरस्कार नहीं दिया जाएगा? तो 2018 में नोबेल पुरस्कार किस क्षेत्र में नहीं दिया जाएगा, आपको इसे बताना है। इसके साथ ही आपको नोबेल प्राइज़ या इससे रिलेटेड किसी भी पॉइंट पर कुछ याद हो, जो चीज़ें मैंने आपको बताई हुई हैं, तो आप लोग ज़रूर लिखा कीजिए। आज का सेकंड क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय अंडर 19 क्रिकेट टीम अब तक कितने एशिया कप जीत चुकी है? आपको बताना है कि भारतीय अंडर 19 क्रिकेट टीम जो है वो अब तक कितने एशिया कप जीत चुकी है। ठीक है, तो फिलहाल के लिए दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। इसके साथ ही दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही में पास में बेल आइकन बनकर आएगा उसको भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे जैसे मैं कोई वीडियो अपलोड करूँगा तो तुरंत आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच जाएगा। इस वीडियो की PDF file भी दोस्तों आप लोग टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दिया हुआ है, आप वहां से सारी PDF file एक साथ डाउनलोड कर पाएंगे। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.